जिंदगी में अगर कोई सबसे सही रास्ता दिखाने वाला दोस्त है ना, तो वो है आपका अनुभव, यानी कि एक्सपीरियंस। कहने का मतलब है कि अगर आपका पास्ट कैसा भी हो, वहां से आप अपने गलतियों से बहुत कुछ सीखते हैं और वो गलती सही मायने में गलती नहीं है। आने वाले कल में आप किसी भी मुश्किल में पड़ जाओ, आप वहां से निकलने की क्षमता रखते हैं, क्योंकि आपको पता है आप इससे पहले भी बहुत सारे मुश्किल में पड़े थे और वहां पर आप गिरे थे। लेकिन गिरे थे इसका मतलब यही नहीं कि वो गिरना आपके लिए खराब है, वो एक आपका अनुभव बन गया है कि अगर आप इन फ्यूचर कभी भी अगर वैसे प्रॉब्लम में फंस जाए तो आपको आइडिया है कि वहां से निकलना कैसे है। कहने का मतलब है अनुभव बहुत बड़ा चीज होता है आपके जीवन में, आपके फ्यूचर में, जो आपके फ्यूचर को संभाल सके। कहने का मतलब है क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के घंटे को दबा देना आप सभी, ताकि नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। और ट्रिग्नोमेट्री का मैंने तीन पार्ट करवाया है, चैनल पर आपको मिल जाएगा, प्लेलिस्ट भी मैंने बना दिया है। चौथा वीडियो आज आपको शाम को पांच बजे हमारे ही चैनल पर मिल जाएगा। और आज के वीडियो में मैं आपको अलग-अलग टाइप के कंसेप्ट सवाल कराऊंगा जो आपके एग्जाम में बनते हैं अक्सर। तो पांच बजे, पांच बजे आप सभी वीडियो का वेट करना। और एक बात, आप किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट जो है ना अपने फोन के ऊपर दे सकते हैं हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद। और डाउनलोड करने के बाद आप जो टेस्ट है आप हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में दे सकते हैं, बैंक, रेलवे या एसएससी के कोई भी एग्जाम। और एक बात, वहां से तीन सौ उनचास वाला पैकेज बाई करेंगे तो एक साल के वैलिडिटी के साथ, यानी एक साल तक आने वाले हर एग्जाम का मॉक टेस्ट आप सभी दे सकते हैं, ठीक है। और आज कवर करेंगे हम सभी 23 अप्रैल के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। तो देखते हैं पहला प्रश्न जो है हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला प्रश्न हमारे सामने है, सहाराई ओरम, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह पूर्व कैबिनेट मिनिस्टर भी रह चुके हैं। उन्होंने किस राजनीतिक दल का, यानी वो किस राजनीतिक दल से जुड़े हुए थे, ये आपको बताना है। हालांकि वो बहुत बार ना आ, अपना, यानी बहुत बार जो है वो इंडिपेंडेंट भी लड़े हैं और एक दो बार जो है वो जेडीयू से भी लड़े हैं। तो आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, जेडीयू, ठीक है, जनता दल। अगला प्रश्न हमारे सामने है, हैरी पॉटर के चरित्र सालजार सिल्थेरिन के नाम से एक नया पीट वाइपर जो है वो किस राज्य में खोजा गया है, यह आपको बताना है। अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि भैया ये पीट वाइपर है क्या। आपने हरा कलर का सांप यानी स्नैक देखा होगा ना, ग्रीन कलर का, उसी को बोलते हैं आपका पीट वाइपर।
और ये खोजा गया है आपका अरुणाचल प्रदेश में। ऑप्शन नंबर आपका क्या है? ऑप्शन नंबर आपका सी। और अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम है पेमा खांडू और वहां के जो राज्यपाल हैं उनका नाम है आपका बीडी मिश्रा। और अरुणाचल प्रदेश का जो राजधानी है, कैपिटल जो है, वो है आपका ईटानगर। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, लॉकडाउन के बीच किस राज्य की सरकार ने फलों और सब्जियों की होम डिलीवरी के लिए एक नया वेबसाइट शुरू किया गया है? आप सभी को पता है लॉकडाउन में बहुत सारे लोग, लोग जो है इसका पालन नहीं कर रहे हैं और डेली सुबह में मार्केट के लिए ऐसे निकलते हैं जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं है। इस सब को नजर में रखते हुए छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने यह फैसला किया है ना कि एक पोर्टल, एक वेबसाइट चालू किया गया है जिसका नाम क्या है, जिसको नाम दिया गया है आपका C G H double A T dot in. इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा जो भी छत्तीसगढ़ के। आप यहां पर जाने के बाद आप जो है फल सब्जी आपको कितना लेना है कितना नहीं लेना है, यानी आप ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं और वो सब कुछ जो है आपके घर तक जो है वो होम डिलीवरी जो है वो कर दी जाएगी। तो ये एक अच्छा स्टेप आप बोल सकते हो छत्तीसगढ़ राज्य सरकार के द्वारा। वहां के राज्यपाल कौन है तो आप बोलेंगे अनसुईया उइके। और मैं बात करूं वहां के मुख्यमंत्री कौन है तो आप बोलेंगे भूपेश बघेल। और मैं बोलूंगा वहां का राजधानी क्या है तो आप बोलेंगे रायपुर। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, एक किताब है जो पीवी सिंधु के ऊपर लिखा गया है। किताब का शीर्षक क्या है पहले आप वो क्लियर कर लो, shuttling to the top the story of PV Sindhu. इस किताब का जो लेखक है ना उसका नाम आपको बताना है। आप याद रखना, बहुत बड़ा जो जो किताब लॉन्च होता है, जो पॉपुलर बुक होता है, उसके ऑथर और किताब का नाम आपको याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में अभी हाल फिलहाल में बहुत क्वेश्चन बन रहे हैं बस ऑथर एंड बुक्स को लेकर। तो जो ये किताब है आपका shuttling to the top, top of the story of PV Sindhu, इसके लेखक कौन है? कृष्णा स्वामी भी। ऑप्शन नंबर आपका क्या? ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है कि लुइस सेपुलवेदा जिनका 70 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, वो किस देश से संबंधित लेखक थे, ये आपको बताना है।
तो यह बहुत पॉपुलर लेखक है और ये किस देश से जुड़े हुए हैं? तो यह जुड़े हुए हैं आपका चिली से, ऑप्शन नंबर आपका डी। और आज का आप सभी का पहला प्रश्न यही से निकल कर आ रहा है। आप सभी को कमेंट कर कर यह बताना है चिली के राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट का नाम क्या है, चिली का मुद्रा क्या है और चिली का राजधानी, ठीक है, कैपिटल, करेंसी और प्राइम मिनिस्टर आपको चिली का कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, फ्रेंच ओपन चैंपियनशिप के साथ शेड्यूलिंग टकराव के कारण, यानी जो फ्रेंच ओपन जो टूर्नामेंट है ना, टेनिस टूर्नामेंट, वो जो है एक ही डेट पर भिड़ गया है। किसके साथ? तो उस प्रसिद्ध लॉन टेनिस चैंपियनशिप का नाम बताना जो 2021 तक स्थगित कर दिया गया है। क्वेश्चन को थोड़ा समझाऊंगा। आप सभी को पता है हर एक टूर्नामेंट जो है ना वो जो है वो रिशेड्यूल किया जा रहा है, क्योंकि अभी कोरोना वायरस कोविड नाइनटीन के वजह से कोई भी गेम, अब कोई भी गेम उठाकर देख लो, कोई भी गेम नहीं हो रहा है। तो यहां पर बोल रहा है जो फ्रेंच ओपन, अ, चैंपियनशिप है ना टूर्नामेंट, वो जो है उसका डेट और साथ ही साथ लेवर कप का डेट जो है वो एक साथ भिड़ गया है, जिसके वजह से इस टूर्नामेंट को जो है 2021 तक जो है वो स्थगित कर दिया गया है, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, जी सत्यान को पीछे छोड़ते हुए आईटीटीएफ, यानी यहां पर बात कर रहा है टेबल टेनिस की, ये आप थोड़ा ध्यान रखना, international table tennis federation ITTF का फुल फॉर्म की रैंकिंग जारी की गई है। उस रैंकिंग के अनुसार भारत टेबल टेनिस खिलाड़ी कौन बन गए, यानी इंडिया की तरफ से सबसे अच्छा रैंकिंग किसका है ये आपको बताना है। जो नया रैंकिंग जारी किया गया है आईटीटीएफ यानी इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन के द्वारा, तो इंडिया की तरफ से जिस खिलाड़ी को सबसे अच्छा रैंकिंग दिया गया है रैंकिंग में, उनका नाम है आपका शरत कमल, ऑप्शन नंबर आपका डी। अब आपके माइंड में आ रहा होगा भैया इसको इनको रैंक दिया कितना गया है, तो इनको रैंक दिया गया है आपका इकतीस, थर्टी फर्स्ट, ठीक है। तो इंडिया से मात्र यही खिलाड़ी है जो टॉप पर है। अब बोलेंगे भैया इनका रैंक तो 31 है, एक नंबर पर कौन है टेबल टेनिस में, तो आपके पास वो भी नाम दिया गया है जो चाइना से, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, उस कंपनी का नाम बताना है जिसको एक सौ तिरपन करोड़ रुपए में सबसे ब्रिटिश मोटरसाइकिल ब्रांडों में से एक नॉर्टन मोटरसाइकिल का अधिग्रहण किया गया है। यहां पर क्वेश्चन को थोड़ा अच्छे से आप सभी समझ लेना। ब्रिटिश मोटरसाइकिल का एक ब्रांड है जिसका नाम क्या है? Norton motorcycle. इसका अधिग्रहण किया गया है एक सौ तिरपन करोड़ रुपए में, किसके द्वारा? तो टीवीएस कंपनी के द्वारा। टीवीएस का स्कूटर, स्कूटी तो और बाइक आपने तो देखा ही होगा ना, तो यही कंपनी ने अधिग्रहण किया है नॉर्टन मोटरसाइकिल का, जो ब्रिटेन की मोटरसाइकिल कंपनी है। कितने करोड़ रुपए में? तो एक सौ तिरपन करोड़ रुपए में अधिग्रहण किया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज संस्थान यानी national institutes of rural development and Panchayati Raj NIRDPR ने किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन के साथ मिलकर कोविड 19 का मुकाबला करने के लिए समुदाय के नेताओं को जो है वो ऑनलाइन ट्रेनिंग बोल सकते हो दिया गया है। ताकि यहां पर आप सम, सभी समझ लेना कि यहां पर क्या हो रहा है ना, जो भी राष्ट्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज संस्थान ने दोनों ने मिल, इसने इसने और यूनिसेफ इसने मिलकर जो है जितने भी कम्युनिटी लीडर है ना उनको ऑनलाइन ट्रेनिंग देने का फैसला किया है, क्योंकि वो अपने लोगों को जहां रहते हैं उन लोगों को जो है वो समझा सके कोविड 19 से कैसे लड़ा जा सकता है, क्या-क्या सुरक्षा पर आपको ध्यान देना चाहिए। तो जो भी ट्रेनिंग है सेफ्टी को लेकर वो सब कुछ जो है इनको सिखाया जाएगा। ठीक है, जो भी लीडर है, ठीक है। और ये कौन सिखाएगा, ये कौन कंडक्ट कर रहा है ऐसा? तो राष्ट्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज संस्थान और यूनिसेफ दोनों मिलकर, ठीक है, दोनों मिलकर। और अगर बात करूं यूनिसेफ का जो हेड है उनका नाम क्या है? हेनरिएटा एच फोर। और यूनिसेफ का गठन कब हुआ था? तो आप बोलेंगे 1946 में। और यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो सभी को पता है न्यूयॉर्क में, ठीक है। तो ये थे आज के आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 23 अप्रैल का। इसका पूरा का पूरा पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको दिया गया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हालांकि पीडीएफ का लिंक मैंने वीडियो के नीचे भी दे दिया है, वहां से भी आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर आपके फोन में अगर टेलीग्राम है तो सर्च मारिएगा एक बार success key98, वहां पर ऑलरेडी बयालीस हजार के लगभग स्टूडेंट है, तो वहां से आप भी जुड़कर हर एक कंटेंट जो है आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा का भी ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।